हेलो गाइज और वेलकम टो दे चैनल आज की वीडियो है उन लोगों के लिए जिनको जनरल अवेरनेस वीक लगता है तो कुछ लोगों की क्वेरी आ रही थी कैसे इसे strong बनाया जाया थो उसके बारे में बात करेंगे कैसे आप current affect part को strong कर सकते हैं sources कया है current affairs के और banking और strategy के तो मेरी strategy क्या थी उसके बारे में भी बात करेंगे तो देखते है current affair को आप कहां से पढ़ सकते हैं सबसे पहले आपको पढ़ना है newspaper newspaper अगर आप regular पढ़ेंगे तो आपका current affair automatically improve होना शुरू हो जाएगा ठीक है newspaper बहुत important role play करता है आपके English में भी plus current affair में भी साथ में आपको क्या करना है आपको करना है study IQ की videos को follow current affair की videos को follow करना है mainly अगर आप current affairs की video को follow करते हैं तो आपका current affair almost इसमें 80-90% cover हो जाएगा ठीक है secondly आप एक और चीज़ कर सकते हैं various magazines आती हैं ठीक है आप किसी भी book store पे जाके magazines देख सकते हैं current affairs की ठीक है monthly magazines आती है तो आप उनको जाके follow कर सकते हैं उसके बाद आपको क्या करना है आपको करना है अड़ा का capsule download और उसको पढ़ना है last के 15-20 days में ठीक है एक quick revision देनी है उसको ताकि आपका जो exam है उसमें कुछ part रहना जाए क्योंकि यह आपके जो main difference है वो current fare ही बनाएगा यानि कि current fare main difference बनाएगा PO के exam में ठीक है अब क्या होता है कि PO के exam में current fare SER का portion ज़ादा होता है और clerical exam में थोड़ा सा current fare SER का portion कal होता है तो यह चीज़ बैंकिंग थोड़ी जादा हती है current fare अगर आपको इस चीज़ पता होनी चीज़ देख सकते हैं मैंने भी 5-4 वीडियो अपलोड की आप उनको जाके फॉलो कर सकते हैं अगर आपका बेसिक है तो आपका बेसिक भी स्टॉंग होगा और उसके बाद आप अड़ा का centuries by reserves और आपको और भी कोई thermal power plant है ठीक है wind power plant है इस तरह की चीज़ें आजाती है nuclear power plant यह इसमें आजाता है static में और currency capital यह सब आजाता है static में अभी यह कहां से पढ़ना है इसके लिए मैं आपको दो channel suggest करूँगा एक तो है study IQ एक है test book दोनों channels को आप follow कर सकते हैं अगर आपको और यहां पर एक काम करिए static की एक list बनाई है list देखिए list में particular topic सर्च करिए static आपको एक साथ नहीं डूढ़ना है आपको topic सर्च करने है कि अगर damn search करने है तो damn search करिए ठीक है अलग-अलग से आप Wikipedia पर जाके भी check कर सकते है Google पर जाके भी check कर सकते है तो आपको separate यहां पर मि जाएगा material अगर आपको material चीए static का तो आपको bankers अड़ा पर जाके download कर सकते है ठीक है एक और आपको website बता दूँ मैं let's study together इस website पर जाके भी आप check कर सकते हैं कोई भी study material उसके बाद बात करें अब economy भी important role play करती है क्योंकि economy के questions भी आ जाते है तो economy के लिए आपको पढ़नी है books अगर आपकी economy background है तो आपको economy अच्छे से आती होगी नहीं तो economy से related जितनी भी books है आप download कर सकते है कोई भी book economy का part जो है वो same रहेगा ठीक है economy कभी change नहीं होगी जैसे कि geography कभी change नहीं होती history कभी change नहीं होती उसी तरह से economy कभी change नहीं होती जो एक book में दिया है almost similar दूसर book में भी होगा ठीक है बताने का तरीका अलग हो सकता है लेकिन जो concept है वो same ही रहेगा तो economy आप book से पढ़ सकते है या फिर आप videos follow कर सकते है economy में क्या जाता है GDP वगरा ठीक है inflation, deflation, increase, decrease तो यह सब आजाता है economy में कैसे क्या हो रहा है economy से related इसमें आपको पता लग जाएगा GDP GDP क्या होता है GNP क्या होता है ठीक है और मैं इसकी दीरे दीरे वीडियो भी लेंगा आपके मेंस तक तो अगर आपको economic की वीडियो चाहिए तो आप message कर सकते है उसके बाद बात करें अब और क्या पढ़ना है तो आपको इन सब के अलावा क्या क्या पढ़ना है एक तो latest books and authors अगर latest किसी ने कोई prize achieve किया या फिर किसी ने कोई जीता है कोई कोई भी prize मान लीजिए noble prize हो गया तो यह सब चीज़ें आपको पता होने चाहिए man booker prize होता है अगर किसी ने जीता है तो आपको वो चीज़ पता होने चाहिए उसके बाद बात करें latest sports event जैसे अभी हाली में Asian Games होई है और जो tennis के tournaments होते है grand slams उसके बारे में आपको पता होना चाहिए F1 races अब यह races जो Azerbaijan grand prix होती है जितनी भी races होती है ठीक है इसमें आपको सब कुछ पता होना चाहिए कौन जीत रहा है ठीक है तो 3-4 नाम में mainly Lewis Hamilton ठीक है यह आपको 3-4 नाम पता होने चाहिए अभी detail में डिसकस नहीं करेंगे आपको 3-4 नाम है यही होते हैं बार-बार mainly Lewis Hamilton जीते हैं ठीक है वल्टारी बोटास और इस तरह के 2-3 नाम है ठीक है आपको पता होने चाहिए अब बात करें GDP में कितना घट रहा है कितना बढ़ रहा है यानि कि latest trend क्या जल रहा है पिछले साल क्या trend र रहा था ठीक है यह आपको पता होना चाहिए क्योंकि GDP जो है यह इस टाइम काफी चर्चा में है काफी लोग इसके बारे में जानना जाते हैं और यह global market में काफी important मुद्धा बना हुए GDP तो आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए इंडिया जो है वो fastest growing economy है हमारी तो आपको GDP के बारे में ध्यान रखना है कि GDP क्या होता है और कैसे बढ़ रहा है कैसे घट रहा है उसके बाद बात करें current rates की तो monetary policy क्या होती है आपको यह मैंने वीडियो में भी समझाया है और monetary policy में आपको बता दूँ जैसे की rates होते हैं various CRR, SLR, repo rate, reverse repo rate तो इस तरह के rates जो है क्योंकि वो values एक्जाम में आजाती है कि इस समय बताइए कि current repo rate के चल रहा है current reverse repo rate के चल रहा है तो उसके बारे में भी आपको पता होना चीए साथ में याद करिए days and dates यानि कि कोई day है जैसे yoga day का बाता है ठीक है इस तरह के days का बाते है doctor day का बाता है international yoga day का बाता है world hindi day का बाता है तो इस तरह से आपको पता होना चीए various days or dates का बाती है लेकिन आपको पढ़ना वही है जो एक तो important है और दूसरा जो आपके exam से एक दो महीने आगे या पीछे है ठीक है वो चीज़ आपको ज्यादा focus करनी है साथ में एक last चीज़ मैं आपको बजा दू लेटेस्ट appointment भी आपको पढ़नी है यासे कि कोई भी appointment हुई है political field से related ठीक है इस तरह की appointments आपको सारी पढ़नी है अपने जो major institutions है major universities है वहाँ पर क्या appointment हो रही है वो उसके बारे में आपको ध्यान रखना है तो यह सब चीज़ें आपको ध्यान से पढ़नी है और भी बहुत सारी चीज ये तीन चीज़ें आपको main cover करनी है ये चीज़ें बात की बात है ये भी आपको साथ के साथ cover करनी है ठीक है economy अगर आप छोड़ भी दें तो इसमें ज्यादा question बनेंगे नहीं अब आज करें कि याद कैसे करना है याद नहीं रहता लोग भूल जाते है जल्दी remember नहीं कर पाते है तो मेरी strategy क्या थी याद करने की तो याद करने के लिए आपको एक चीज़ द्यान रखनी है कि आपको याद कैसे करना है सबसे पहले किसी चीज़ से अपना connection बनाई है जैसे कि माल लीजे कोई word है ठीक है आपको वो चीज़ याद नहीं हो रही तो आप किसी example अगर किसी का नाम है ठीक है अजीद दोवल है माल लीजे ठीक है तो इसके आप इसके नाम से या आपका अजीद कोई friend है उस तरीके से आप कोई याद कर सकते है या फिर दोवल इसमें से कुछ आप link छोटे-छोटे links बना सकते हैं यह आपके उपर है आपके brain किस तरह से चलता है आपको links कैसे बनाने है छोटे-छोटे ठीक है तो ऐसे links बहुत सारे बन जाते हैं एक बार आप practice करेंगे तो आपके links अपने आप बनते रहेंगे और आपको जल्दी से जल्दी याद रहेगा उसके बाद short forms बनानी है यानि कि अगर कोई बड़ी countries का नाम है जैसे Myanmar बीपार्ट ले रही है नेपाल बीपार्ट ले रही है ठीक है और इंडिया भी पार्ट ले रही है शिलंका भी पार्ट ले रही है वैसे अब इसको short form में याद कर लिजिए MN-IJS थीक है तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं short form के रूप में उसके बाद keep in touch यानि कि एक हफते बाद तो revision करनी ही करनी है ठीक है तो एक हफते बाद revision करेंगे तो आपको उसके touch में रहेंगे और आपको भूलेगा नहीं जिली और exam से पहले आप एक बाद revision करके चले जाएंगे तो आपको जादा मुश्किल नहीं करनी पड़ेगी सामना ठीक है अब repetition की बाद करे है उसको बार-बार पढ़ रही है current affairs अगर आपने पढ़े है एक बार ठीक है एक बार आप पढ़ लिए याद नहीं होंगे दो बार पढ़ लिए हो सकता है थोड़ा बहुत यादो थोड़ा बहुत भूल जाए फिर आपको दबारा दबारा पढ़ना है current affairs को repeat करना है तभी जाके आपको tips पे हो जाएंगे फिर आप सारा कुछ याद करेंगे और exam में आप अच्छे marks लाप आएंगे तो दोस्ते ये थी आज की video I hope आपको पता लगा हो general awareness में कैसे आप strong मना सकते हैं कैसे cover कर सकते हैं मेरी strategy क्या रही अगर आपको किसी तरह का भी message भेजना है suggestion चीए instagram पे id पे आप message भेज सकते हैं thank you for watching